वो जैसे गुरुजी रामू और श्यामू किसान की कहानी सुनाते हैं ना, तो उसमें रामू किसान कैसा है, वैसे ही संतुष्ट बनकर आप गुरुओं की जैसी इच्छा आप पधारिए, हमारे लिए जो योग्य हो वही पधारें। ऐसी जब आप प्रार्थना करेंगे तो सचमुच गुरुदेव की इच्छा तो होगी ही कि गुरुओं के गुरु पधारें, और फिर हम जिस योग्य होंगे वैसे ही आत्माएँ हमारे यहाँ जन्म लेंगी और उन्हें जन्म देने का, उन्हें बड़ा करने का गुरु कार्य आप और आपका परिवार करेगा ही। और ये करते करते गृहस्थाश्रम से आगे, यानी नाभि चक्र से आगे आप हृदय चक्र तक पहुंचेंगे। हृदय चक्र, यहाँ मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम और सीता का भी स्थान है, तो शिव और पार्वती का भी स्थान है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम, हम अपने जीवन में उनकी जो मर्यादा का पालन करने की जो परंपरा है, उनका जो मर्यादा पालन का जो गुण है, यदि इसे हम अपने जीवन में लेकर के आगे बढ़े सभी क्षेत्रों में, तो मुझे नहीं लगता कि जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार का टेंशन, किसी भी प्रकार की चिंता रहेगी। क्योंकि जब हम अपने मर्यादा में रहते हैं, जब नदी अपनी धारा में बहती है, अपने दो किनारों के बीच में बहती है, तो कभी किसी को कोई कष्ट नहीं होता है। जब सीमाएँ टूटती हैं, जब मर्यादाएँ टूटती हैं, तभी कष्ट होता है। तो हम उन्हीं मर्यादाओं का पालन करते हुए, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का अनुसरण करते हुए, उनकी तरह हम न्यायप्रिय भी रहेंगे, उन्हीं की तरह हम मर्यादित जीवन भी जिएंगे। तो हमारा हृदय चक्र वैसे ही क्लियर रहेगा, क्योंकि हमें फिर चिंता करने की क्या बात है, टेंशन तो होगा ही नहीं जीवन में।
और जब चिंता नहीं होगी तो अपने आप हम हमारा हृदय चक्र क्लियर रख सकेंगे। अर्थात हमारा जो शिव पार्वती का जो स्थान है, जहाँ निर्भय होकर, निश्चिंत होकर जो जीवन जीता है, उसी का यह चक्र क्लियर होता है। तो इस तरह से आगे बढ़ते हुए हम अपने जीवन में सुखी और व्यवस्थित रह सकेंगे। लेकिन इन सब बातों में सबसे महत्वपूर्ण बात है हमारा चित्त। आप सभी ने भी महसूस किया होगा कि हम गुरुदेव के कार्यक्रमों में आते हैं, गुरुदेव से चैतन्य रूपी शक्ति ग्रहण करते हैं, किंतु उसके बाद में फिर हम जिस विषय में विचार करते हैं, जिस तरफ हमारा चित्त जाता है, हमारी वह एनर्जी, हमारा वह चैतन्य उसी दिशा में आगे कार्य करता है, उसी दिशा में आगे वह प्रगति करवाता है या दुर्गति करवाता है। तो हमारा चित्त कहाँ जा रहा है, इस ओर हमें अपने जीवन में बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। तो हमारा चित्त नष्ट कहाँ होता है? कौन से ऐसे स्थान हैं जहाँ पर हम अधिक चित्त डालते हैं या जो हमारे चित्त को अपनी ओर आकृष्ट करता है? तो आपको थोड़े से टिप्स दूंगी इसके बारे में कि चित्त नष्ट करने वाली तो कई चीज़ें हैं, जैसे जैसे प्रगति होती है विज्ञान की तो चित्त नष्ट करने के अनेक साधन हमारे पास मौजूद हैं। तो उसमें जो सबसे प्रिय चीज़ है, जो अक्सर हम बहुत अपने पास लेके चलते हैं, वो हमारा मोबाइल फ़ोन, वो हमारा सेल फ़ोन। ये सबसे ज़्यादा चित्त नष्ट करने की चीज़ है। ये जो मोबाइल होता है, आप सोचेंगे कि मोबाइल हमारा चित्त क्या नष्ट करता है, तो मोबाइल से लोगों के फ़ोन आते हैं, मित्रों के, रिश्तेदारों के, एक बहुत अच्छी सुविधा है कि हम सबसे संपर्क में रह सकते हैं। लेकिन अभी इससे दोष कैसे आते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि मोबाइल पे फ़ोन करने वाला आपको हमेशा सुखद समाचार ही दे।
हो सकता है वो जो स्वामी जी बात करते हैं ना कि वो आपके पड़ोस की पड़ोसिन आती है, आकर के बोलती है कि देखो वहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है, आपका लल्लू भी उसी रास्ते से गया ना, ऐसे बोल करके आपको टेंशन में डाल करके चली जाती है। तो वही बातें फ़ोन पर भी होती हैं कि अरे फला जगह पे तो बम ब्लास्ट हुआ, फला जगह पे ऐसा हुआ, तो आप एकदम चिंता में आ जाते हैं। तो कई स्थानों पर मोबाइल अच्छी चीज़ है, लेकिन हर चीज़ का अपना समय होना चाहिए, हर चीज़ की अपनी मर्यादा होनी चाहिए कि हम उसका उपयोग कितना करते हैं। हम उसका यदि मर्यादित उपयोग करते हैं तो तो बहुत अच्छी बात है। तो एक आदत हम लगा सकते हैं अपने आप को कि फ़ोन करने का समय और फ़ोन उठाने का समय भी लगभग निश्चित हो तो बहुत अच्छा। अर्थात दिन का कुछ समय निश्चित कर दो कि भाई इस समय में मैं बात करूंगी। रिश्तेदारों से तो आप पीरियोडिकली बात कर ही लीजिए, पंद्रह पंद्रह दिनों में बात खुद ही कर लीजिए। तो आप अपनी मानसिक तैयारी से रहेंगे कि हाँ मैं फ़ोन कर रहा हूँ ना रिश्तेदारों को, तो कोई भी धूम धड़ाका हो सकता है, मतलब अच्छे समाचार भी मिल सकते हैं और बाकी भी। तो क्या होता है, हम खुद जब फ़ोन करते हैं, हर पंद्रह दिन में हमने स्वयं फ़ोन कर लिया ना, एक दिन बैठ करके रविवार या छुट्टी का आपका जो भी दिन हो, बस बैठ जाइए, सबसे पाँच पाँच दस दस मिनट बात कर लीजिए। कितने रिश्तेदार होंगे, क्लोज रिश्तेदारों में दस होंगे, बारह होंगे, इससे अधिक तो नहीं होंगे जिनसे आपको रेगुलर रूटीन में बात करनी पड़े। तो बस ये दस बारह रिश्तेदारों से बात कर लीजिए। और रही मित्रों की बात, तो उन्हें कहा जा सकता है कि मैं ना दिन में इसी समय फ्री होता हूँ, थोड़ा ना मुझे इस समय ही फ़ोन किया करें। तो कैसा होगा, दिन भर में आपका एक समय आपने एक घंटा या दो घंटे दे दिए, तो अक्सर उसी समय में उनके फ़ोन आएंगे, बाकी किसी समय में फ़ोन नहीं आएंगे। और बाकी समय में जो फ़ोन आते हैं तो वो केवल इमरजेंसी होगी। तो आपका साढ़े चौबीस घंटे तो इमरजेंसी नहीं आ सकती ना, तो बार बार कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा। और मोबाइल से एक बहुत अच्छी सुविधा भी है, वो केवल नुकसान नहीं करता है, बहुत अच्छी सुविधा है कि हमें पता रहता है कि किसके किसके फ़ोन आ गए। साइलेंट पे रख दिया हो या तो आप बंद करके भी, स्विच ऑफ करके भी रख देते हैं, तब भी कोई बात नहीं है। स्विच ऑफ करके रखने के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं।
क्योंकि स्विच ऑफ कर देंगे तो यदि किसी को बहुत अर्जेंटली कुछ कहना होगा ना तो वो एसएमएस कर देगा आपको, अर्थात आपको शॉर्ट में मैसेज मिल जाएगा कि जो भी अर्जेंट बात थी ना वो ये थी। तो एक आध घंटे बाद खोल के देख लो कोई मैसेज आया है, पंद्रह मिनट रखो, बंद करके फिर से रख दो, स्विच ऑफ। अभी आप सोचेंगे स्विच ऑफ क्यों करना, तो स्विच ऑफ इसलिए करना क्योंकि मोबाइल जो होता है ना वो तरंगों पे काम करता है ना, जो तरंगे आती हैं, वेव्स जिसको कहते हैं, तो ये वेव्स उसमें आती हैं टावर से, फिर जाती हैं, आती हैं। तो ये वेव्स न जाने कितने सारे लोगों के फ़ोन में जाती हैं, न जाने कितने लोगों की बातें, कितने लोगों के विचार उन तरंगों के माध्यम से हमारे मोबाइल में और मोबाइल से सूक्ष्म रूप में हमारे कमरे में, हमारे कक्ष में, और जब हम उसको पॉकेट में रखते हैं तो हमारे बहुत नज़दीक ये सारे विचार होते हैं। इसीलिए गुरुदेव कहते हैं ना, यहाँ पे आश्रम में मोबाइल स्विच ऑफ रखो, बंद रखो, उसका यही कारण है। और यदि आप दिन भर नहीं रख सकते ना तो एक काम कीजिए, आप केवल रात को तो स्विच ऑफ रखिए, रात भर आप स्विच ऑफ रखिए, क्योंकि कई बार ऐसी आदत होती है कि मोबाइल बिल्कुल तकिए के पास लेकर के सोते हैं और वो तो बहुत नुकसान करता है, बहुत ज़्यादा। तो आप स्विच ऑफ करके रखिए, साइलेंट करके रखने के स्थान पर आप उसे स्विच ऑफ करके रखिए। तो आपके चित्त को नष्ट करने वाला एक साधन। अब चित्त को दूसरे स्थान पे नष्ट करने वाला हमारा इडियट बॉक्स, हमारे मनोरंजन का साधन टीवी। अरे बाप रे, अभी क्या होगा इसमें, इसके तो पति ने इसको घर से निकाल दिया, अब क्या होगा। हम सोचते ही बैठते हैं कि अब क्या होगा बेचारी का, कहाँ जाएगी। तो मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि आप दूरदर्शन पे कोई सीरियल मत देखिए, मैं खुद भी देखती हूँ, लेकिन कई बहुत अच्छे मनोरंजक भी आते हैं जहाँ आपको ना ये दिमाग यूज़ करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है और जिसमें बिल्कुल भी आपका दिमाग अटकता भी नहीं है, क्योंकि वो एक एक बार का एपिसोड होता है, वो ख़त्म हो जाता है। तो आपका कहीं सोचने के लिए स्कोप नहीं देते हैं कि अगली बार क्या होगा। ऐसे वाले देखिए ना, मनोरंजक देखिए, क्योंकि दिन भर में हमें भी मनोरंजन की आवश्यकता होती है।
Thanks for watching.
Like,
Comments.
share, subscribe.
And.